Hello students, welcome back to Mandeep Education Academy's YouTube channel. तो बच्चों class 12 physics के लेक्चर्स को आगे बढ़ाते हैं। ये है Electromagnetic Induction का lecture number 2, motional EMF। Motional EMF एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों। इसमें न्यूमेरिकल्स हैं, डेरिवेशंस हैं, तो वो सारी चीजें हम इस लेक्चर में डिटेल में पढ़ने जा रहे हैं। कॉपी पेन लेकर बैठ जाओ, लेकिन अगर आपने Electromagnetic Induction का लेक्चर 1 नहीं देखा है या आपको फैराडेज लॉज, लेंज लॉज, इन सबसे रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स नहीं पता हैं, तो ये आज का लेक्चर आपको समझ में नहीं आएगा। तो पहले आप इसी का फर्स्ट पार्ट जो इसी प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा उसको देख लो, उसके बाद ये देखना। जो बच्चे नए हैं चैनल पे, जो इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, उनके लिए मैं बता दूं कि अगर आप class 12 physics की स्टार्टिंग से प्रिपरेशन करना चाहते हो, बिल्कुल डिटेल में एक एक टॉपिक पढ़ना चाहते हो, तो आपको प्लेलिस्ट जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, तो आप अपनी प्रिपरेशन वहां से कर सकते हो। शुरू करते हैं बच्चों। motional emf समझने से पहले आपको याद होगा कि फर्स्ट लेक्चर में मैंने आपको बोला था कि ये जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं Electromagnetic Induction के, इनको हम बिना फैराडे लॉ और बिना लेंज लॉ के भी समझ सकते हैं। Actually all these concepts are related to chapter number 4, moving charges and magnetism. तो इसमें फैराडे लॉ, लेंज लॉ लगाने की जरूरत नहीं थी, बस ये लॉज यहां पर लगा के कुछ फिनोमिना बहुत इजीली समझाए जा सकते हैं जो अदरवाइज समझने मुश्किल हो जाते। क्या कह रहा हूं मैं, देखो तो ये आपके सारे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं इस टॉपिक से रिलेटेड, इनको अभी हम डिस्कस करेंगे पूरे लेक्चर में। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि how to understand the concepts of electromagnetic induction without using the laws of electromagnetic induction. ये कुछ चीजें आपके लिए समझनी बहुत जरूरी है, इनका मैं जिक्र कर रहा था पहले लेक्चर में, तो इनको जरा अच्छे से समझ लो और आपका काफी कुछ क्लियर हो जाएगा। देखो बच्चों, मान लेते हैं ये है एक मैग्नेटिक फील्ड। क्या क्या समझा रहा हूं मैं बेसिकली, पहले पहले इस पूरे डिस्कशन को अच्छे से समझो तो आपको बात समझ में आएगी कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। ये है एक मैग्नेटिक फील्ड और इस मैग्नेटिक फील्ड में सपोज हम लोग एक कॉइल को, ये हमारे पास रेक्टेंगुलर, स्क्वायर, कोई सा भी कॉइल है, इस कॉइल को इस मैग्नेटिक फील्ड में इस तरफ खींच रहे हैं विद वेलोसिटी सपोज v, ठीक है, इसको अंदर ला रहे हैं। अब फैराडे लॉ क्या कहता है? फैराडे लॉ ये कहता है कि इस कॉइल में करंट इंड्यूस होगा, क्योंकि जब आप इसको खींच के अंदर लाओगे तो इसके थ्रू जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है वो बढ़ेंगी, है ना। ये जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं, इस रीजन में मैग्नेटिक फील्ड है, यहां से ये रीजन शुरू हो रहा है, इससे पहले कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं है। तो जब आप इस कॉइल को खींच के अंदर की तरफ लाओगे, जब इस कॉइल को खींच के अंदर की तरफ लाओगे तो इसके थ्रू मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बढ़ेंगी, तो इसमें करंट इंड्यूस होगा, ये फैराडे लॉ कहता है। चलो ठीक है, अगर हमें फैराडे लॉ ना पता हो तो क्या तब भी हमें पता लग रहा है कि जब इसको खींच के इधर लाया जाएगा तो इसमें करंट इंड्यूस होगा? मैं कह रहा हूं पता लग रहा है, और ये हमको पता लग रहा है बाय कॉन्सेप्ट्स ऑफ चैप्टर 4। देखो बच्चों ध्यान से, आपने चैप्टर 4 में एक कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा कि जब भी एक चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में मूव करता है तो उस चार्ज पार्टिकल पे फोर्स लगती है। ये चैप्टर 4 में हमने पढ़ा था, और वो फोर्स होती है Q V B sine theta, है ना, Q V B sine theta, जहां पर कि Q जो है वो पार्टिकल का चार्ज है, V पार्टिकल की वेलोसिटी है, B जो है वो मैग्नेटिक फील्ड है, और V और B के बीच का जो एंगल है वो थीटा है। अब आप देखो, फैराडे लॉ छोड़ दो बिल्कुल, Electromagnetic Induction के कॉन्सेप्ट ही छोड़ दो, उसके बिना हम बात को समझेंगे, ठीक है, कि भाई फैराडे ने कह दिया कि भाई जब फ्लक्स चेंज होता है तो करंट इंड्यूस होता है और ईएमएफ भी दोनों एंड्स में इंड्यूस होती है। ठीक है, हमने भी मान लिया, लेकिन सवाल है कि क्यों होती है। तो उस क्यों का जवाब देने के लिए हमें फैराडे लॉ से बाहर निकलना पड़ेगा। तो जब आप इस कॉइल को ऐसे खींच के इधर ला रहे हो, है ना, आप इसकी ये वाली पी क्यू साइड पे जरा फोकस करो, पी क्यू पे, ठीक है। इस पी क्यू के अंदर जितने भी इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो सारे इलेक्ट्रॉन भी इधर जा रहे हैं, क्योंकि भाई इलेक्ट्रॉन जो हैं वो कंडक्टर का पार्ट है, तो जब आप कंडक्टर को खींच रहे हो तो सारे इलेक्ट्रॉन्स भी इधर जा रहे हैं। तो सारे इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन मतलब चार्ज पार्टिकल, तो सारे इलेक्ट्रॉन्स इस तरफ आ रहे हैं, वो भी सारे we velocity से ही तो आ रहे हैं, क्योंकि आप इस, इसको we velocity से खींच रहे हो इस कंडक्टर को, है ना। तो इस पी क्यू साइड के इलेक्ट्रॉन्स इधर वी वेलोसिटी से जा रहे हैं, तो उन सब पे एक फोर्स लगेगी F, और वो फोर्स किधर लगेगी, उस फोर्स की आप जानते हो कि डायरेक्शन निकालते हैं फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल से। निकालें जरा, सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स का जो मोशन है वो इस तरफ हो रहा है, तो आप जानते हो ये वाली फिंगर किस तरफ रखते हैं, ये वाली फिंगर रखते हैं पॉजिटिव चार्ज के डायरेक्शन में, जिस तरफ पॉजिटिव चार्ज जा रहा हो। तो इलेक्ट्रॉन सारे इधर जा रहे हैं, तो मान लो पॉजिटिव साइड पॉजिटिव चार्ज इधर जाएगा, है ना। अगर अगर आप खींच के इलेक्ट्रॉन्स को इधर ले जा रहे हो तो इस वाली फिंगर को आप कहां रखते हो, या तो पॉजिटिव चार्ज की डायरेक्शन में या नेगेटिव चार्ज के अपोजिट डायरेक्शन में। तो अगर इलेक्ट्रॉन्स इधर जा रहे हैं तो इस वाली फिंगर को आप इधर रखो, है ना, और मैग्नेटिक फील्ड वाली फिंगर को आप अंदर रखो। तो आप देख रहे हो कि ये थंब किधर आया, ये थंब आया नीचे की तरफ, यानी कि इन सारे इलेक्ट्रॉन्स पे नीचे की तरफ एक फोर्स लगेगी, है ना, सारे इलेक्ट्रॉन्स पे नीचे की तरफ एक फोर्स लगेगी। तो जब आप इस कंडक्टर को इधर खींचोगे तो ये सारे इलेक्ट्रॉन्स नीचे की तरफ जाएंगे। तो जब ये सारे इलेक्ट्रॉन्स नीचे की तरफ जाएंगे तो इस वाले एंड पे इकट्ठे हो जाएंगे, और ये वाला एंड क्या हो जाएगा, नेगेटिव।
कंपेरेटिवली अगर सारा नेगेटिव चार्ज इधर चला गया तो ये वाला एंड क्या हो जाएगा, पी वाला एंड क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। तो आप क्या हुआ, एक एंड पॉजिटिव हो गया, दूसरा एंड नेगेटिव हो गया, तो एक पोटेंशियल डिफरेंस सेटअप हो जाएगा इसके दोनों एंड्स में। उस पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से ये जो पीक्यू साइड है ये एक बैटरी की तरह बिहेव करने लगेगी, है ना, जिसका पॉजिटिव एंड इधर और नेगेटिव एंड इधर होगा, तो ये पीक्यू साइड एक बैटरी की तरह बिहेव करने लगेगी। तो अब जब ये बैटरी की तरह बिहेव करने लगेगी तो इस पूरे सर्किट में करंट दौड़ेगा, है ना, इस पूरे सर्किट में करंट दौड़ेगा। किस तरफ दौड़ेगा? अब इस वाले पार्ट के जितने भी इलेक्ट्रॉन्स होंगे और इस वाले पार्ट के जितने भी इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो रिपेल होके इधर भागेंगे, इस नेगेटिव से रिपेल होके इधर भागेंगे और इस पॉजिटिव से अट्रैक्ट होकर इसकी तरफ आएंगे। तो इलेक्ट्रॉन्स ऐसे चलने लगेगा इस पूरे सर्किट में। और अगर इलेक्ट्रॉन ऐसे चलने लगेगा तो आप जानते हो कि हम करंट की डायरेक्शन क्या लेते हैं, करंट की डायरेक्शन लेते हैं इलेक्ट्रॉन के चलने का अपोजिट डायरेक्शन। तो इसमें एक I current आ नहीं गया, इसमें फैराडे लॉ तो हमने कहीं यूज ही नहीं किया, है ना। तो इसलिए ईएमएफ और करंट इंड्यूस होता है। लेकिन सर जब फ्लक्स चेंज नहीं होता है तब करंट क्यों नहीं इंड्यूस होता है? बिल्कुल सिंपल सी बात है, अगर ये खिंचता खिंचता पूरा का पूरा अंदर आ जाए, आप इसको खींच के पूरा का पूरा अंदर ले आए, आप इसको खींच खींच के पूरा अंदर ले आए, अब क्या होगा? क्या अब फ्लक्स चेंज होगा? अब तो फ्लक्स नहीं चेंज होगा, है ना। अब इसको आप we velocity से इधर खींच रहे हो तो भाई यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है ना, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है तो फ्लक्स कहां चेंज हुआ? जब आपने इसको इधर खींचा तो जितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस अंदर एंटर करी उतनी इधर से बाहर भी निकल गई, so there will be no change in flux, right. तो इसमें ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगा अकॉर्डिंग टू फैराडे लॉ। लेकिन सच में अगर हम देखें तो इसमें ईएमएफ क्यों नहीं इंड्यूस होगा? अब क्या है कि ये वाली साइड भी इधर खींच रही है, तो बिल्कुल वैसे ही आप इमेजिन करो कि यहां पर एक बैटरी लगी है, आप इमेजिन करो कि यहां पर एक बैटरी लगी है ऐसी, है ना, ऐसी। लेकिन अब ये वाली साइड भी तो इधर जा रही है, वो अकेली साइड थोड़ी जा रही है। पहले तो ये वाली साइड मैग्नेटिक फील्ड में थी ही नहीं, लेकिन अब तो ये वाली साइड भी मैग्नेटिक फील्ड में जा रही है, तो इसके अंदर के भी सारे इलेक्ट्रॉन ऐसे जा रहे हैं। तो अगर इसके अंदर के सारे इलेक्ट्रॉन ऐसे जा रहे हैं तो यहां पर भी सेम वोल्टेज की एक बैटरी बिल्कुल इसी पोलैरिटी में इमेजिन कर सकते हो। तो ये बैटरी का ईएमएफ और ये बैटरी का ईएमएफ बराबर होगा, प्लस दोनों के पॉजिटिव टर्मिनल्स और नेगेटिव टर्मिनल्स आपस में कनेक्टेड हैं, तो नेट ईएमएफ जीरो हो जाएगा, और नेट ईएमएफ जीरो हो जाएगा तो फिर इस सर्किट में कोई करंट नहीं दौड़ेगा।
समझ में आई बात, है ना? आप, आप अगर ये सोच रहे हो कि हमने दोनों ही केसेस में ये वाली वायर को या ये वाली वायर को क्यों नहीं लिया, तो बेटा वो तो इसलिए नहीं लिया ना क्योंकि इस वाली वायर के इलेक्ट्रॉन्स इधर जा रहे हैं, क्योंकि ये इधर खींच रही है, तो थीटा जीरो डिग्री हो गया, तो इन इस वायर पे और इस वायर के इलेक्ट्रॉन्स पे कोई फोर्स नहीं लगेगी। लेकिन इस केस में when the flux is changing, इसका सिर्फ एक ही हिस्सा अंदर है तो यहां पे फोर्स लगेगी, उसकी वजह से ईएमएफ इंड्यूस होगा। लेकिन इसके दोनों हिस्से अंदर है तो यहां पर भी फोर्स लगेगी, इस वाले इलेक्ट्रॉन्स पे भी फोर्स लगेगी। तो अब, अब भाई इसका ये वाला एंड नेगेटिव चार्ज हो गया, इसका भी ये वाला एंड नेगेटिव चार्ज हो गया, इसका ये वाला एंड पॉजिटिव चार्ज हो गया, इसका भी ये वाला एंड पॉजिटिव चार्ज हो गया, है ना। तो ये, ये इलेक्ट्रॉन्स को कह रहा भाई उधर जा, वो कह रहा नहीं भाई उधर जा, तो इलेक्ट्रॉन बेचारा कहाँ जाएगा, कहीं नहीं जाएगा। तो इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स इस केस में नहीं चलेंगे, ठीक है। लेकिन अगर ये नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड होती, जैसे यहां मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा है और यहां कम होती, तो जितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस अंदर घुसती उतनी बाहर ना निकलती, तो उस केस में करंट इंड्यूस होता क्योंकि फ्लक्स चेंज हो रहा होता, है ना। और लॉजिकली सोचे, मतलब इस, इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो क्या होगा, इस पे फोर्स अलग लगेगी इलेक्ट्रॉन्स पे और इसके इलेक्ट्रॉन्स पे फोर्स अलग लगेगी, क्योंकि बी दोनों का डिफरेंट होगा, ये अलग बी में है वो अलग बी में है, तो फिर जो, जो दोनों की ईएमएफ होगी वो अनइक्वल होगी और वो काटेगी नहीं एक दूसरे को, समझ गए। सिमिलरली जब ये बाहर निकल रहा होगा, जब ये कॉइल बाहर निकल रहा होगा तो फिर इस वाले पे फोर्स नहीं लगेगी, इस पे फोर्स लगेगी, तो इसकी वजह से पूरे सर्किट में इलेक्ट्रॉन्स दौड़ेंगे। तो फैराडे लॉ के पॉइंट ऑफ व्यू से हम बोलेंगे कि भैया फ्लक्स चेंज हो रहा है इसलिए इलेक्ट्रॉन्स दौड़ रहे हैं, बट एक्चुअल में इसलिए दौड़ रहे हैं क्योंकि सिर्फ इसमें ईएमएफ इंड्यूस हुआ है, उसमें नहीं हुआ है। तो ये सारी चीजें फैराडे ने करके देखी और उसने बोला है इतना डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट, मतलब अब मैं पूरा समझाऊं कैसे लोगों को। तो उसने सिंपल सा फंडा बनाया, उसने कहा यार तीनों केसेस में फर्क क्या है कि यहां फ्लक्स चेंज हो रहा है, यहां नहीं हो रहा है, यहां हो रहा है। तो उसने सिंपल सी बात बोल दी कि भैया जब फ्लक्स चेंज होगा ईएमएफ इंड्यूस होगा, खत्म बात है, स्यापा मुकाओ, ठीक है। This is, we are North Indians, तो स्यापा मुकाओ इज लाइक प्रॉब्लम खत्म करो, पंजाबी बोलते हैं ना, तो कंफ्यूज हो गए सर ये क्या बोल गए, ठीक है, समझ में आई बात। But this discussion is not important, uh, for your examination point of view, है ना। एग्जाम में कोई इस तरीके की चीज नहीं पूछेगा, but just I wanted to discuss कि मैं आपको इन डेप्थ समझा सकूं चीजों को, right. So now, now let's start the topic which is motional EMF. Motional EMF, motional EMF क्या है बच्चों? EMF which is induced as a result of motion in a conductor is called motional EMF.
आपको याद होगा कि फैराडे लॉ ये कह रहा है कि जब मैग्नेटिक फ्लक्स किसी भी कंडक्टर के साथ लिंक्ड चेंज हो तो उसमें ईएमएफ इंड्यूस होता है। अब मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज करने के कई तरीके हैं अपने पास, क्योंकि मैग्नेटिक फ्लक्स होता है B A cos theta, so we can change B, we can change A, we can change theta. तो कई बार कंडक्टर को मूव करा के इनमें से एक चीज चेंज की जाती है। उस केस में जो कंडक्टर के दोनों एंड्स में ईएमएफ इंड्यूस हुआ होता है उसे बोलते हैं motional EMF. EMF which is induced as a result of motion in a conductor, right. इसके तीन केसेस हम लोग पढ़ेंगे, तीन डिफरेंट फॉर्मूले। पहला केस है when a conductor is moving in a magnetic field perpendicular to direction of magnetic field. एक कंडक्टर है हमारे पास यहां पर PQ which is moving in this magnetic field cross वाली which is into the plane, right? So this PQ conductor is moving in magnetic field और सपोज ये इधर जा रहा है फिर इधर जा रहा है, तो होगा क्या, यहां पर देखो PQ तो मूवेबल कंडक्टर है, but this movable conductor PQ जो है वो एक, ये देख रहे हो स्ट्रिप, ये भी मेटेलिक स्ट्रिप है, इसके साथ कांटेक्ट में है, या ना इसके ऊपर हमने रख दिया इसको टच करके और फिर हम इसको आगे पीछे कर रहे हैं, तो क्या होगा, ये जो एनक्लोज्ड एरिया ये बदलेगा। तो एनक्लोज्ड एरिया बदलेगा इस इस कॉइल का, इसको एक कॉइल मान लो आप, और जब ये ये वाली साइड इसकी ये वाली आर्म आगे पीछे होगी तो जो एनक्लोज्ड एरिया है ये बदलेगा। तो जब ये एनक्लोज्ड एरिया चेंज होगा तो यार फिर इसमें ईएमएफ इंड्यूस होगा अकॉर्डिंग टू फैराडे लॉ, ठीक है, ऐसा कुछ हो रहा है। तो हमने क्या निकालना है, हमारा जो मेन फोकस है ना वो है ये कि ये वाली जो PQ साइड है इसकी PQ, इसकी लेंथ हम लोग मान लें कि L है, ठीक है, और ये V वेलोसिटी से मूव कर रहा है B मैग्नेटिक फील्ड में। तो हम एक फॉर्मूला ये डिराइव करने जा रहे हैं कि अगर एक कंडक्टर V वेलोसिटी से B मैग्नेटिक फील्ड में मूव करता है तो उसके दोनों एंड्स में कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा। मैंने लास्ट लेक्चर में भी आपको कंडीशन बताई थी कि अगर कॉइल नहीं है, एक स्ट्रेट कंडक्टर है, अगर कॉइल नहीं है, एक स्ट्रेट कंडक्टर है, तो उसके दोनों एंड्स में ईएमएफ इंड्यूस होने का क्या कंडीशन है। अगर एक स्ट्रेट कंडक्टर है तो उसके दोनों एंड्स में ईएमएफ तब इंड्यूस होता है जब वो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को काटते हुए जा रहा हो, या फिर B, L और V तीनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर हों। B मतलब मैग्नेटिक फील्ड, L मतलब कंडक्टर की लेंथ, V मतलब कंडक्टर की velocity. All these three should be mutually perpendicular to each other. तो तब तब जब एक कंडक्टर ऐसे मूव कर रहा हो कि B, L और V तीनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर हों तो उस कंडक्टर के दोनों एंड्स में ईएमएफ इंड्यूस हो जाता है। और अगर उसके दोनों एंड्स किसी सर्किट से कनेक्टेड हों, जैसे यहां पर कनेक्टेड हैं, तो फिर उस सर्किट में करंट भी आ जाता है। तो यहां पर एक डेरिवेशन हम लोग करने जा रहे हैं कि जब ये कंडक्टर L लेंथ का V वेलोसिटी से B मैग्नेटिक फील्ड में मूव करेगा तो इसके दोनों एंड्स में कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा।
तो कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा बच्चों बताओ, फ्लक्स कितना है इस पोजीशन में? जब ये इस एंड से x डिस्टेंस पर है, ये आगे पीछे मूव कर रहा है तो x चेंज होगा, तो जब ये इस एंड से x डिस्टेंस पर है तो इसके, इसके थ्रू जो एनक्लोज्ड फ्लक्स है वो कितना है, बी ए, ए मतलब this enclosed area into cos theta कितना होगा बच्चों? मैग्नेटिक, अ, फील्ड लाइन अंदर की तरफ है और ये एरिया ऐसे है, तो इसका भी एरिया वेक्टर आप अंदर की तरफ मान लो, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन और एरिया वेक्टर में एंगल है जीरो डिग्री, राइट? कॉस जीरो होता है वन, तो B into this area is what? This area is L into X, so this is the flux, right? This is the flux. तो ईएमएफ क्या होता है? ईएमएफ होता है minus D phi B, Faraday का second law, by dt. So minus d by dt of B L X. देखो बच्चों, जब ये कंडक्टर आगे पीछे मूव करेगा तो क्या चीज है जो बदलेगी और इन तीनों में से क्या चीज है जो बदलेगी और क्या चीज है जो नहीं बदलेगी। तो जब ये ऐसे आगे पीछे मूव करेगा तो B नहीं चेंज होगा, मैग्नेटिक फील्ड नहीं चेंज होगी, L इसकी लेंथ नहीं चेंज होगी, X चेंज होगा ना, इधर आएगा तो X घटेगा, इधर आएगा तो X बढ़ेगा। तो क्या करें कि डेरिवेटिव हो रहा है ना ये, तो इसके बाहर वो ले लो जो चेंज नहीं होगा, तो B और L बाहर चले गए, अंदर क्या बचेगा dx by dt, और dx by dt क्या हो गया, अगर इसने dt टाइम में इधर dx डिस्टेंस आया तो ऑब्वियसली dx by dt क्या हो गया, इसकी वेलोसिटी हो गई ना, तो dx by dt की जगह लिख दो v, तो B L V। So this is, this is the first formula for motional EMF। और आप समझ गए ना आपको ये कब लगाना है, ये फॉर्मूला आपको तब लगाना है जब एक L लेंथ का कंडक्टर B मैग्नेटिक फील्ड में V वेलोसिटी से मूव करता है तो उसके दोनों एंड्स में इतना ईएमएफ इंड्यूस हो जाता है। माइनस साइन आप इग्नोर कर सकते हो न्यूमेरिकल्स के लिए, तो हम इसको मॉड में लिख सकते हैं फॉर्मूले को। ज्यादातर जो हम लिखते हैं E mod that is B L V, ठीक है। और कंडक्टर के दोनों एंड्स में ईएमएफ तभी इंड्यूस होगा अगर B, L और V तीनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर होंगे, जो कि यहां हैं। देखो L, V और B, है ना, ये तीनों क्या हैं, म्यूचुअली परपेंडिकुलर हैं। तो I जो होगा, इंड्यूस्ड करंट का फॉर्मूला भी लिख लेते हैं। इंड्यूस्ड करंट का फॉर्मूला क्या होगा बच्चों, ओम्स लॉ लगाओ, आई क्या होता है? आई होता है ई बाय आर, ठीक है। तो अगर रेजिस्टेंस जो है इस पूरे का, इसको मिला के इस पूरे का रेजिस्टेंस आर है, तो आई क्या होगा? ई बाय आर, और ई क्या है? B L V, mod E by R. So this is the formula for induced current. अब क्वेश्चन देखो इसी फॉर्मूले पे, an aircraft with a wing span of 40 miles flies with a speed of 1080 kilometer per hour in the eastward direction at a constant altitude in the northern hemisphere, where the vertical component of Earth's magnetic field is this. Find the EMF that develops between the tips of the wings. एक एरोप्लेन है, उसके, उसका जो विंग स्पैन है, विंग स्पैन मतलब दोनों विंग्स के बीच का एंड टू एंड डिस्टेंस, वो यहां पर दिया हुआ है हमको कि विंग स्पैन कितना है, विंग स्पैन है 40 मीटर। तो इसको हम ले सकते हैं, देखो हम ये ले सकते हैं कि एक कंडक्टर, पूरे एरोप्लेन को भूल जाओ, एक कंडक्टर एल लेंथ का है ना, ये है, ये है विंग्स, ये है एरोप्लेन की विंग्स। तो एरोप्लेन ऐसे उड़ता हुआ जा रहा है ना, एरोप्लेन ऐसे उड़ता हुआ जा रहा है, तो हम ये मान सकते हैं कंडक्टर एल लेंथ का है ना, वी वेलोसिटी से, तो वो वेलोसिटी किसकी हो गई, एरोप्लेन की वेलोसिटी हो गई। एल लेंथ का कंडक्टर वी वेलोसिटी से बी मैग्नेटिक फील्ड में जा रहा है। अब मैग्नेटिक फील्ड कौन सी है, अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड। अर्थ अपने आप में एक ह्यूज मैग्नेट है और उसकी मैग्नेटिक फील्ड के, Magnetism में आपने पढ़ा होगा, उसकी मैग्नेटिक फील्ड के दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होता है, एक वर्टिकल होता है। तो अब एरोप्लेन के दोनों विंग्स में जो ईएमएफ इंड्यूस करेगा वो कौन सा कंपोनेंट होगा, वो वर्टिकल कंपोनेंट होगा, क्योंकि हॉरिजॉन्टल वाला तो ऐसे होगा, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट तो ऐसे होगा बेटा। हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, अगर आप हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट लेते हो तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट और वी के बीच का एंगल तो जीरो डिग्री हो गया, बट ईएमएफ तो तब इंड्यूस होती है जब बी, एल और वी तीनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर हो। तो एल ऐसे है, वी ऐसे है, तो बी ये वाला लेंगे और ये कौन सा है, वर्टिकल कंपोनेंट, राइट, और वर्टिकल कंपोनेंट ही दिया हुआ है क्वेश्चन में, राइट। तो एल हो गया, एल हो गया 40 मीटर, एल हो गया 40 मीटर, स्पीड जो कि हो गया v, which is kilometre per hour में है ना, तो इसको 5/18 से मल्टीप्लाई करें और मीटर पर सेकंड में निकालें, और 108 है ये, 18 का पहाड़ा आता है, अ, 6, तो 300 एरोप्लेन की स्पीड हो गई 300 मीटर पर सेकंड, है ना। पहले पॉज करके तुम खुद ट्राई कर लिया करो। Vertical component of Earth's magnetic field B is 1.75 into 10 raised to power minus 5 Tesla. तो what is the EMF induced? BLV, B L V Tesla. सब ऐसा यूनिट में डाल दिया तो ये भी ऐसा यूनिट में ही आएगा, ठीक है। अ, four into three twelve, one point seven five into twelve, इक्कीस आ गया ना ये, तो ट्वेंटी वन इंटू तीन जीरो काट दें, टेन की पावर माइनस टू, ओ सॉरी टेस्ला क्यों लिख दिया मैंने इसका, वोल्ट में आएगा ना ये, तो ईएमएफ निकाल रहे हैं, इतना वोल्ट, ठीक, क्लियर। और देखें, A conductor of length 1 meter falls freely under gravity from a height of 10 meter so that it cuts the lines of force of the horizontal component of Earth's magnetic field of इतना weber per meter square. Weber per meter square आपको मैं बता चुका हूं टेस्ला होता है। Find the EMF induced in the conductor. 1 metre length का कंडक्टर 10 मीटर से फॉल करा, 10 मीटर से जब वो फॉल करेगा तो वो कितनी वेलोसिटी एक्वायर कर लेगा? 10 मीटर से जब वो फॉल करेगा तो वो कितनी वेलोसिटी एक्वायर कर लेगा? तीसरी इक्वेशन लगाओ, v square minus u square equal to two g h. So v हो जाएगा हमारा under root two hundred which is ten root two metre पर सेकेंड, ठीक है। तो कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा? वो कह रहा है कि कट कर रहा है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को, कंडक्टर जो है वो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को कट कर रहा है हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट को। तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट लेना पड़ेगा यहाँ पे बी की जगह, है ना भाई। जब कंडक्टर ऐसे गिर रहा है तो वो अर्थ के ऐसे गिर रहा होगा, ऐसे अर्थ के हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट को कट करता हुआ गिर रहा है, है ना भैया। अर्थ मैग्नेटिक फील्ड है, अर्थ मैग्नेटिक फील्ड का सोर्स है, अर्थ की एक अच्छी खासी मैग्नेटिक फील्ड है। तो जब भी वो अब कंडक्टर ऐसे फ्रीली गिर रहा है तो अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को कट कर रहा है, वो भी हॉरिजॉन्टल वाले कंपोनेंट की। तो यहाँ पे बी की जगह हम क्या लेंगे, horizontal component of earth magnetic field which is three into ten raise to power minus five. L, L कितना दिया हुआ है, लेंथ वन मीटर है, इंटू we कितना हमने निकाला, ten root two volt. So this is three root two into ten की पावर माइनस फोर वोल्ट। अच्छा, केस टू, ये तो पहला केस था कि जब एक कंडक्टर जो है वो मैग्नेटिक फील्ड में, एक स्ट्रेट कंडक्टर मैग्नेटिक फील्ड में मूव कर रहा है, एल लेंथ का कंडक्टर वी वेलोसिटी से मूव कर रहा है एक मैग्नेटिक फील्ड में जिसका मैग्नीट्यूड है बी, तो उसके दोनों एंड्स में B L V EMF induce होगा और current B L V by R होगा, राइट। अब एक दूसरा केस है when a conductor rotates in a magnetic field. बच्चों ये कंडक्टर देखो यहां पे, इस कंडक्टर, अरे वाह बिल्कुल बराबर लेंथ का, इस कंडक्टर को यहां फिक्स कर दिया, इस कंडक्टर को यहां फिक्स करके ऐसे घुमाया, यहां फिक्स करके ऐसे घुमाया, और मैग्नेटिक फील्ड देख रहे हो इनटू द प्लेन. तो जब यहां फिक्स करके इस कंडक्टर को ऐसे घुमाया जाएगा तो ये कंडक्टर क्या मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को काटेगा? बिल्कुल काटेगा, है ना। और जब एक कंडक्टर ऐसे रोटेट कर रहा है तो आप जानते हो कि उसकी जो लीनियर वेलोसिटी है वो कैसे ली जाती है, वो टेंजेंशियली ली जाती है। तो है ना एल, वी और बी तीनों परपेंडिकुलर। तो जब कंडक्टर ऐसे रोटेट करेगा तो भी उसके दोनों एंड्स में क्या होगा, एक ईएमएफ इंड्यूस होगा। अब उस ईएमएफ को, अब सिचुएशन दूसरी पकड़ ली ना आपने, उस ईएमएफ को हम कैसे निकालें, उसके लिए हमारे पास डेरिवेशन है ये। तो आप जानते हो कि ईएमएफ तो B L V by R होता है, है ना, B L, B L V होता है, sorry EMF not current. EMF क्या होता है, ईएमएफ होता है बी एल वी। तो ये फॉर्मूला यहां पे लगा लो, क्या दिक्कत है? दिक्कत है, दिक्कत ये है बेटा कि इसके जो हर पार्ट का वी है वो सेम नहीं है। आप जानते हो कि एक बॉडी जब घूमती है सर्कल में तो उसका v जो होता है वो आर ओमेगा होता है, है ना। V जो है वो क्या होता है, आर ओमेगा. तो जब ये पूरा कंडक्टर ऐसे घूम रहा है तो इसके हर एक पार्ट का जो रेडियस है वो अलग है।
अगर मैं यहां पर एक पार्टिकल लेता हूं तो उसका रेडियस इतना है, अगर मैं यहां पर पार्टिकल लेता हूं तो उसका रेडियस इतना है, अगर मैं यहां पर पार्टिकल लेता हूं तो उसका रेडियस इतना है। तो रेडियस जो है वो हर पार्टिकल का सेम नहीं है, डिफरेंट है। जबकि ओमेगा एक फिक्स्ड एंगुलर वेलोसिटी से घूम रही है बॉडी, तो ओमेगा सबका सेम है, आर सबका डिफरेंट है, तो वी हर पार्ट का डिफरेंट होगा। तो इसलिए जब हम ये फॉर्मूला लगाएंगे बी एल वी, तो हम वी कौन से पार्ट का लेंगे, तो हम इसको सिंपली ये लिखते हैं कि हम एवरेज लेंगे, और वी एवरेज क्या होगा, V V average, average linear velocity इस रॉड की क्या होगी, वी मिन। भाई एवरेज क्या होता है, अगर कोई चीज यूनिफॉर्मली बढ़ रही हो तो उसका एवरेज होता है minimum value plus maximum value divided by two. Uniformly ये तो बढ़ रहा है भाई, आप जैसे जैसे आगे जाओगे आर यूनिफॉर्मली बढ़ रहा है, आर यूनिफॉर्मली बढ़ रहा है तो वी भी यूनिफॉर्मली बढ़ रहा है। सबसे कम लीनियर वेलोसिटी, सबसे कम लीनियर वेलोसिटी कौन से पार्ट की होगी, सबसे कम लीनियर वेलोसिटी होगी इस पार्टिकल की, जीरो, जो सेंटर पर है। और सबसे ज्यादा आर किसका है, सबसे ज्यादा आर है इस वाले पार्ट का रॉड के जो बिल्कुल कोने पर है, राइट। और इस वाले पार्ट का आर जीरो है और इस वाले पार्ट का आर क्या है, एल। तो वी मिन क्या होगा, वी मिन तो जीरो होगा, वी मिन क्या होगा, जीरो, है ना। क्या इसके नोट्स मैं दे देता हूं आपको, सेव करते जाते हैं इसको। वी मिन तो जीरो होगा और वी मैक्स क्या होगा, वी मैक्स होगा एल ओमेगा, है ना। आर की जगह हमने क्या डाल दिया, एल डाल दिया, क्योंकि मैक्सिमम आर वही है। तो देयरफॉर वी एवरेज क्या हो जाएगा, Zero plus omega L divided by two. तो यहां पर वी एवरेज की जगह हमने ये डाल दिया है, तो ई एम एफ हो जाएगा B L zero plus omega L by two. ये एल और वो एल सेम है ना, तो हम इसको भी मान लो ये स्मॉल एल ही है, this is also small L, right. तो फिर हम इसको भी क्या लें, स्मॉल एल लें, जहां जहां हमने कैपिटल एल लिया है।
So what is E? E is half, ये one by two B L square omega, half B L square omega. तो अगर ये एक बॉडी ऐसे रोटेट कर रही है मैग्नेटिक फील्ड में तो इसके दोनों एंड्स में कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा? Half B L square omega. सीधी सीधी जा रही है तो बी एल वी, घूम रही है तो half B L square omega, where omega is the angular velocity radian per second. याद है ना आपको इसकी ऐसा यूनिट, ठीक। सो, अच्छा क्या है इसकी कहानी, इसकी कहानी आगे बढ़ाते हैं। एक क्वेश्चन देख लें हम, क्या कहा जा रहा है। A wheel with 15 metallic spokes each 60 centimetre long. एक व्हील है जिसमें 15 मेटेलिक स्पोक्स हैं, जैसे ये व्हील है इसमें 15 मेटेलिक स्पोक्स हैं, एक दो, है ना, ऐसे ये स्पोक्स होते हैं, तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, समझ गए सर, तेरह चौदह पंद्रह। A wheel with 15 metallic spokes each 60 centimeter long, हर एक स्पोक की लेंथ कितनी है, 60 centimetre, rotated at 360 revolution per minute in a plane normal to horizontal component of Earth's magnetic field. The angle of dip at that place is 60 degree. If the EMF induced between rim of the wheel and axle is 400 millivolt, calculate the horizontal component of Earth's magnetic field at that place. How will the induced EMF change if the number of spokes is increased? समझ गए? नहीं समझे? देखो यहां पर इस इस जगह पर अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऐसे होगा, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, और व्हील जो है उसके परपेंडिकुलरली रोटेट करा जा रहा है, है ना। ये जो व्हील है, ये व्हील ऐसे है, ऐसे है ना, ऐसे। चलो आपकी तरफ से दिखाएं, जैसे हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऐसे अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड का, तो ये व्हील ऐसे घुमाया जा रहा है, है ना, ऐसे ऐसे घुमाया जा रहा है, ऐसे perpendicular to the horizontal component of earth magnetic field. तो इसके दोनों एंड्स में कितना, एक स्पोक के दोनों एंड्स में कितना ईएमएफ इंड्यूस हुआ, एक स्पोक के दोनों एंड्स में 400 मिली वोल्ट ईएमएफ इंड्यूस हुआ। तो कह रहा है कि बताओ जो अर्थ का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वो मैग्नेटिक फील्ड अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड का जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है उसकी वैल्यू बताओ। अभी बता देते हैं। अब आप जानते हो कि अब ये घूम रहा है, अगर सिर्फ एक पे आप फोकस करो, बाकी सबको छोड़ दो, अगर आप एक पे फोकस करोगे, सिर्फ इस वाले पे सपोज फोकस करो, बाकी सबको भूल जाओ, तो ये ऐसे घूम रहा है। अभी वही पीछे वाली सिचुएशन आ गई, तो इसकी लेंथ कितनी है, 60 सेंटीमीटर, इसकी लेंथ है 60 सेंटीमीटर, जिसको मैं 100 से डिवाइड करूंगा तो 0.6 मीटर आएगा। और 15 मेटेलिक स्पोक, इसका बाद में देखेंगे, रोटेटेड एट 360 रेवोल्यूशन पर मिनट। भैया रेवोल्यूशन पर मिनट में क्या दिया होता है? रेवोल्यूशन पर मिनट में तो आपको फ्रीक्वेंसी दी होती है, not angular frequency, but फॉर्मूले में एंगुलर फ्रीक्वेंसी थी। अब 360 रेवोल्यूशन पर मिनट है और आरपीएम, रेवोल्यूशन पर मिनट मतलब आरपीएम, आरपीएम तो आप जानते हो कि स्टैंडर्ड यूनिट होती भी नहीं है, तो हम इसको क्या करें, इसको हम 60 से डिवाइड करें, सो इतना आ गया आरपीएस में, राइट। अबे राइट राइट <laughs> बोलोगे तो आवाज थोड़ी आएगी मुझे, मन में बोल लो राइट। ओके, 60, 360 बाई 60 तो 6 आरपीएस से घूम रहा है, ठीक है। ओमेगा निकाल लो, ओमेगा होता है 2 पाई न्यू, सर नहीं पता तो पहले बेसिक पढ़ के आइए। 2 pi nu that is 12 radian per second omega. तो एल हो गया और बी तो हमने निकालना ही है। ईएमएफ कितना इंड्यूस हुआ, 400 मिली वोल्ट। तो फॉर्मूला लगा दें, ईएमएफ क्या होता है, ईएमएफ होता है half B L square omega. ये कितना है, 400 मिली वोल्ट। मिली वोल्ट का मतलब है 10 की power minus three equal to half into B, B हमने निकालना है, into L square into omega. 12 नहीं 12 पाई, राइट। इस इक्वेशन को आप सॉल्व कर सकते हो ना, आगे करने की जरूरत तो नहीं है। इस इक्वेशन को सॉल्व करके you can find the value of B, ठीक है। सॉल्व करके बी की वैल्यू निकाल के मेरे को बता देना कमेंट्स में, मैं बता दूंगा आंसर सही है या गलत, right. How will the induced EMF change if the number of spokes is increased? ये इंपॉर्टेंट है। वो कह रहा है कि अगर अभी तो इसमें कितने 15 मेटालिक स्पोक्स हैं, वो कह रहा है अगर मैं बढ़ा दूं तो क्या ईएमएफ में बदलाव आएगा? अगर मैं इसको 15 की जगह 50 कर दूं तो क्या ईएमएफ में बदलाव आएगा? बिल्कुल नहीं आएगा, बिकॉज ये ईएमएफ जो इंड्यूस हो रहा है ये सेंटर और सरकमफ्रेंस के बीच में हो रहा है, और सेंटर और सरकमफ्रेंस पे कोई भी पॉइंट, ये सारे स्पोक्स आप जानते हो पैरेलल में हैं, पैरेलल में हैं ये सारे स्पोक्स। क्यों? क्योंकि सबका एक एंड यहां है और दूसरा एंड सरकमफ्रेंस पे, और ये सरकमफ्रेंस सारे ये जुड़े हुए हैं पॉइंट्स आपस में, तो इन सबका वोल्टेज क्या होगा, इन सब पे जो पोटेंशियल होगा वो सेम होगा, राइट। तो अगर हम मान लें कि वीबी पोटेंशियल है सरकमफ्रेंस पे और वीए पोटेंशियल है सेंटर पे, तो सबके across VB minus VA potential होगा, सबके across VB minus VA potential होगा। तो आप स्पोक चाहे 10 कर दो चाहे 50 कर दो, ईएमएफ में कोई बदलाव नहीं आएगा, that will be 400 milli volt. तो नंबर ऑफ स्पोक्स चेंज करने से नहीं होगा। अगर आप ईएमएफ चेंज करना चाहते हो तो आप ओमेगा चेंज करो, बी चेंज करो, एल चेंज करो, जिन पे ईएमएफ डिपेंड कर रहा है वो चेंज करो, ठीक है। अच्छा एक चीज और, लेंज लॉ तो मैंने आपको बता ही दिया है, मैं भूल ना जाऊं इससे पहले मैं आपको बता दूं कि एक और तरीका भी होता है इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन निकालने का, और उसको बोलते हैं फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल, ठीक है। बट लेंज लॉ बढ़िया है डायरेक्शन निकालने के लिए, but Fleming's right hand rule ये कहता है कि राइट हैंड राइट हैंड का आप म्यूचुअली परपेंडिकुलर कर लो तीनों फिंगर्स को, इसको आपने रखना है मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में, इसको आपने रखना है मोशन की डायरेक्शन में, तो ये आपको देगा इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन। जैसे अगर हम निकालना चाहते हैं इस पीक्यू कंडक्टर में करंट किस डायरेक्शन में इंड्यूस होगा, तो ये मैग्नेटिक फील्ड की तरफ रखा, ये मोशन की तरफ रखा, तो इस पीक्यू कंडक्टर में अगर ये इधर जा रहा है तो करंट की डायरेक्शन नीचे होगी, ठीक है। अब वही आप अभी जो पीछे आपको शुरू में फंडा बताया उससे भी निकाल सकते हो कि ये कंडक्टर जब इधर जाएगा तो सारे इलेक्ट्रॉन पे फोर्स इधर लगेगी, वो इधर दौड़ेंगे, तो अगर इलेक्ट्रॉन इधर दौड़ेंगे तो ऑब्वियसली करंट इधर ही होगा। तो उस फंडे से निकाल सकते हो, लेंज लॉ से निकाल सकते हो, तो फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल की ज्यादा जरूरत नहीं पड़ती, बट फिर भी बता दिया मैंने आपको। पानी पीने, water break. Relation between induced change, अब एक चेंज नहीं, चार्ज, एक चार्ज पे बेस्ड क्वेश्चन आ जाता है, induced charge and change in magnetic flux. देखो बच्चों, आई जो है, आई जो है आप जानते हो आई क्या होता है, आई होता है delta phi by delta T divided by R, है ना भाई। करंट क्या होता है, EMF by R by Ohm's law, और ईएमएफ क्या है, rate of change of flux. तो करंट इज ईएमएफ यानी rate of change of flux divided by R. हम क्या निकाल रहे हैं, चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स यानी डेल्टा फाई और इंड्यूस चार्ज में रिलेशन निकाल रहे हैं। अब करंट क्या होता है, चार्ज बाय टाइम, तो इसको मैं लिख सकता हूं डेल्टा क्यू, कितना चार्ज इंड्यूस हुआ, डेल्टा टी कितने टाइम में, राइट। तो and this is delta phi divided by delta T into one upon R. क्या कटा, डेल्टा टी से डेल्टा टी कटा, so induced charge delta Q, इस पे क्वेश्चन आ सकता है, इक्वल टू, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज लेकर आऊंगा, सिलेबस खत्म हो जाता है तो यहाँ पहले ही शुरू कर दूं, क्या कहते हो। Delta Q equal to delta phi by R, ये रिलेशन होता है induced charge equal to change in magnetic flux by resistance of the conductor, याद रखना। अच्छा, फोर्स एंड पावर के क्या फॉर्मूले है बच्चों? अब देखो, अब अब वापस इस पे अगर हम आए, बड़ी इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, ओहो हो, बड़ा इंपॉर्टेंट लेक्चर हो गया है तो। अब अगर हम इस पे आए तो जब आप एक कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में मूव करते हो, चलो फर्स्ट वाली स्लाइड से दिखाता हूं, वहां से भी समझ में आ जाएगा। जब आप, अब अपोजिंग फोर्स क्यों लगती है, है ना, जब आप इसको इधर मूव करोगे तो इसमें करंट इंड्यूस होगा, तो ईएमएफ इंड्यूस होगा, और वो अपने कॉज को अपोज करेगा क्योंकि वो इंड्यूस नहीं होना चाहता, तो आपको इस तरफ एक फोर्स फील होगी, तो आपको लगेगा आपके लिए ये इधर मूव करना मुश्किल हो गया है कंडक्टर को। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब आपने इसको इधर मूव किया है ना, तो इसमें करंट किधर इंड्यूस हुआ, इसमें अभी नीचे, अभी हमने निकाला नीचे की तरफ, हाँ ये करंट की डायरेक्शन है ना, तो ऐसे करंट इंड्यूस हुआ। इसमें अगर ऐसे करंट इंड्यूस हुआ तो ये बन गया ना current carrying conductor placed in a magnetic field. अगर ये current carrying conductor placed in a magnetic field बन गया है तो इस पे एक फोर्स लगेगी I L B sine theta, लेकिन उसको हम सिर्फ I L B लिख सकते हैं क्योंकि साइन थीटा, थीटा तो 90 है ना भाई, एल और बी के बीच का एंगल, एल और बी के बीच का एंगल तो 90 है, तो इसमें फोर्स लगेगी I L B, और उसकी डायरेक्शन निकालते हैं फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल से। तो फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल से, लेफ्ट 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 ये रहा फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल से जरा फोर्स की डायरेक्शन निकालो कि किधर लगेगी। करंट किधर है, करंट है नीचे की तरफ, तो करंट की तरफ मैग्नेटिक फील्ड की तरफ, तो देखो थंब किधर आया, इस तरफ आया, जबकि आप इसको इधर मूव करा रहे हो।
ये वाला कॉन्सेप्ट, लेंज लॉ वाला कॉन्सेप्ट भी समझाने के लिए हमें कोई कोई मतलब ये नया कॉन्सेप्ट नहीं है, ये सब रिलेटेड हैं वो फोर्थ चैप्टर से। तो इस पे इधर फोर्स लगेगी, जबकि आप इधर मूव कराने की कोशिश कर रहे हो तो आपको तो फोर्स इधर महसूस होगी कि नहीं होगी। तो जब जिस जिस डायरेक्शन में भी हम कंडक्टर को मूव कराते हैं, हमें उसके अपोजिट डायरेक्शन में एक फोर्स फील होती है, और वो फोर्स होती है क्या, उसका फॉर्मूला हमने निकालना है। तो वो फोर्स होती है I L B, है ना, I L B. और आई क्या है, आई है B L V by R. अब बताओ ये क्या बना, बी का स्क्वायर हो गया है ना, एल का भी स्क्वायर हो गया, B square L square V by R. This is the formula for force. इसको डिराइव करने के लिए भी आता है और इस पे न्यूमेरिकल भी आता है। दूसरा है पावर। पावर कितनी लगेगी आपको, मैकेनिकल पावर कितनी लगानी पड़ेगी इस कंडक्टर को मूव कराने के लिए। भाई अगर उस पे फोर्स F उधर लग रही है तो आपको भी इधर F ही लगानी पड़ेगी। अगर आप उसको कांस्टेंट वेलोसिटी से इधर ले जाना चाहते हो, v कांस्टेंट वेलोसिटी से, तो उस पे F उधर जितना लग रहा है आपको भी उधर उतना ही लगाना पड़ेगा। कुछ बच्चे बोलेंगे सर ज्यादा लगाना पड़ेगा। न्यूटन्स फर्स्ट लॉ, अगर आप एक बॉडी को कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कराना चाहते हो तो उस पर नेट फोर्स जीरो होनी चाहिए। तो अगर एफ फोर्स इधर लग रही है तो उधर भी आपको एफ ही लगानी पड़ेगी। और पावर आपको कितनी लगानी पड़ेगी, पावर का फॉर्मूला आपको पता है, फोर्स इंटू वेलोसिटी होता है। फोर्स का ये हमने निकाल लिया, तो जब आप इसको वेलोसिटी से मल्टीप्लाई करोगे तो v का भी स्क्वायर हो जाएगा, b square L square V square by R. ये भी याद रखना है आपको, नन्ही सी जान क्या क्या याद रखेगी, ठीक है। अच्छा, एक बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, यहां पर हम कह तो रहे हैं कि एनर्जी कंजर्व्ड रहती है, बट हम उसको मैथमेटिकली भी शो करेंगे। देखो जब आप उसको मूव कर रहे हो तो आपको जो अप्लाई करनी पड़ रही है उस पर वो है मैकेनिकल पावर, और वो है ये, लेकिन उसके अंदर जो आ रही है वो है इलेक्ट्रिकल पावर। तो जितनी आपने मैकेनिकल पावर लगाई, अब हम इलेक्ट्रिकल पावर निकालेंगे, क्या उतनी ही इलेक्ट्रिकल पावर मिली आपको? तो प्रूव हो जाएगा कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। भाई इलेक्ट्रिकल पावर क्या होती है, आई स्क्वायर आर होती है, टेंथ में आपने पढ़ा है। और आई कितना होता है, आई है, अरे ट्वेल्थ में भी तो पढ़ा है formula, B L V by R I square R. अब जब आप इसको खोलोगे तो ये क्या आएगा, B square L square V square by R square into R. एक आर से आर कटा, तो देखो कितनी इलेक्ट्रिकल पावर आपको मिल रही है, आपको मिल रही है B square L square V square by R, इतनी इलेक्ट्रिकल पावर आपको मिल रही है। और आपने कितनी मैकेनिकल पावर लगाई, आपने भी इतनी ही मैकेनिकल पावर लगाई ना। तो यहां से एनर्जी कंसिडरेशन नाम से आपको एक टॉपिक मिलेगा किताबों में, उसके अंदर यही बताया गया है कि जितनी आप मैकेनिकल पावर लगाते हो उतनी ही आपको इलेक्ट्रिकल पावर मिलती है। आगे क्या भाई सवाल है, अच्छा पावर और इस पे है ना क्वेश्चन है, तो कितना है देखो, a conducting rod PQ of length 20 centimetre, तो 20 सेंटीमीटर मतलब 0.2 मीटर एंड रेजिस्टेंस 0.1 ओम, आर कितना है 0.1 ओम, बहुत कम है। Rests on two smooth parallel rails of negligible resistance. ये PQ जो है ये इन पैरेलल रेल्स पे जिनका रेजिस्टेंस नेग्लिजिबल है उस पे आराम कर रही है, ए ए डैश और सी सी डैश, ठीक है। It can slide on rails, it can slide on rails, ये CBSE दिल्ली 2020 का सवाल है। It can slide on rails and the arrangement is poisoned between the poles of a bar magnet producing a uniform magnetic field of 0.4 tesla. 0.4 tesla की magnetic field into the plane. The rails, the rod and magnetic field are three mutually perpendicular directions. वो हमको पता लग गया। If the ends A and C of the rails are of are short circuited, इन दोनों को अगर जोड़ दिया, find the external force required to move the rod with uniform velocity 10 centimeter per second. Force B square L square V by R होती है ना, तो वेलोसिटी कितनी वेलोसिटी से मूव करना है, 10 सेंटीमीटर पर सेकंड से। सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करो तो 0.1 मीटर पर सेकंड से हमें इसे मूव करना है, तो कितना फोर्स लगेगा, B square L square V by R, ठीक है। तो बी स्क्वायर, बी है 0.4, 0.4 का स्क्वायर इंटू एल स्क्वायर 0.2 का square into V 0.1 divided by R which is also 0.1। तो ये तो कट गया, सो एफ बहुत सिंपल सी कैलकुलेशन बची है, चार का स्क्वायर हो गया सोलह और दो का स्क्वायर हो गया चार इंटू टेन की पावर माइनस टू यहाँ से और माइनस टू वहां से, टेन की पावर माइनस फोर न्यूटन, है ना। फोर्स है तो न्यूटन में आ जाएगी क्योंकि सबको हमने ऐसा यूनिट में कन्वर्ट कर दिया। सिक्स पॉइंट फोर इंटू टेन की power minus three newton. Power required to do so, B part भी है इसका। पावर, पावर होता है फोर्स इंटू वेलोसिटी, है ना, तो पावर होगा फोर्स। अब दोबारा से फॉर्मूले में मत पुट करने बैठ जाना, पीछे जो फॉर्मूला निकाला हमने पावर का, बिकॉज फोर्स इंटू वेलोसिटी होता है तो फोर्स हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, जस्ट इसको वेलोसिटी से मल्टीप्लाई कर दो, यानी जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट वन से मल्टीप्लाई कर दो तो पावर आ जाएगी वॉट में, ऐसा यूनिट में पावर आ जाएगी। सो जीरो पॉइंट वन से इसको कर दिया, टेन की power minus four, six point four into ten की power minus four watt. When a coil rotates in a magnetic field, देखो एक मैग्नेटिक फील्ड है, अब ये तीसरा केस है, एक मैग्नेटिक फील्ड है motional emf का तीसरा केस। ये फॉर्मूला हम दोबारा डिराइव करेंगे एसी जनरेटर में। एसी जनरेटर का ऑलरेडी वैसे मैं कॉन्सेप्ट करा चुका हूं तुमको, कि नहीं कराया, आई डोंट रिमेम्बर, शायद मैंने वीडियो डाला था पीछे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की सीरीज में, नहीं डाला था तो अब डाल देंगे, ठीक है। ये मैग्नेटिक फील्ड है और इस मैग्नेटिक फील्ड में एक कॉइल रोटेट कर रहा है किसी भी शेप का। नाउ लेट अस से एक सर्कुलर कॉइल है जो इस मैग्नेटिक फील्ड में एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से रोटेट कर रहा है अबाउट दिस एक्सिस। ये एक्सिस है इसका सेंट्रल एक्सिस, इस एक्सिस के अबाउट ऐसे ये घूम रहा है, है ना, ये घूम रहा है। तो ऐसे घूमेगा तो इसके थ्रू फ्लक्स चेंज होगा, इसके थ्रू फ्लक्स चेंज होगा तो इसमें ईएमएफ इंड्यूस होगा। तो वो ईएमएफ और करंट कितना है वो हम निकाल लें। एक तो इसका ए जो है वो एरिया ऑफ कॉइल है और एन इसमें नंबर ऑफ टर्न्स हैं, बी मैग्नेटिक फील्ड ले लें।
तो इसके, इसमें ईएमएफ कितना इंड्यूस होगा? इसमें ईएमएफ इंड्यूस होगा minus d phi B by d t. और फाई क्या होता है? अब इसमें क्या चेंज हो रहा है? फ्लक्स होता है बी ए कॉस थीटा, तो क्या बी चेंज हो रहा है? नहीं चेंज हो रहा। मैग्नेटिक फील्ड थोड़ी चेंज हो रही है जब ये रोटेट हो रहा है। तो क्या ए चेंज हो रहा है? ना, इसका एरिया भी चेंज नहीं हो रहा। क्या चेंज हो रहा है? थीटा चेंज हो रहा है, है ना। और अगर आप जानते हो थीटा क्या होता है, अगर ये ओमेगा वेलोसिटी से घूम रहा है तो टी टाइम में कितना एंगल कवर करेगा? ओमेगा वेलोसिटी से घूमते हुए टी टाइम में कितना एंगल कवर करेगा? ओमेगा टी, राइट। तो फ्लक्स की जगह हम डाल दे बी ए कॉस थीटा और थीटा की जगह ओमेगा टी डाल दे। So this will be minus d by d t of B A cos omega t, right. तो what is induced EMF? Induced EMF will be, देखो माइनस बी बाहर आ गया, ए बाहर आ गया, कॉस ओमेगा टी का डेरिवेटिव होगा माइनस कॉस थीटा का होता है ना minus sine theta, minus sine omega t into chain rule लगाओ, ओमेगा टी का डेरिवेटिव होगा ओमेगा, सो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस। और अगर अगर ये इस कॉइल में एन टर्न्स हैं, एक टर्न नहीं है एन टर्न्स हैं, तो आगे एन मल्टीप्लाई हो जाता है, ये भी फॉर्मूले में है, ठीक। तो क्या हो जाएगा? N B A omega sine omega t. ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है बच्चों, अल्टरनेटिंग करंट पूरा चैप्टर इसी फॉर्मूले पे बेस्ड है। तो इतना ईएमएफ इंड्यूस होगा N B A omega sine omega t. So this EMF is not constant, it is a time dependent EMF. समय के साथ बदलेगा तो करंट भी बदलेगा, क्योंकि करंट कितना इंड्यूस होगा, that current will also be time dependent, E by R. So this divided by R, N B A omega sine omega t divided by R, है ना। तो करंट भी टाइम डिपेंडेंट है ऐसे केस में और ईएमएफ भी टाइम डिपेंडेंट है, तो ये फिक्स्ड नहीं है। और ये कैसे चेंज होंगे, देखो एन बी ए ओमेगा, ये चारों चीजें तो कांस्टेंट है। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पे मैं बता रहा हूं।
ये चारों चीजें तो कांस्टेंट है, है ना, इसकी कोई एक फिक्स्ड वैल्यू आप मान लो, इसकी वैल्यू 10 15 कुछ भी है, और ये बचा साइन थीटा, तो इसकी वैल्यू कैसे चेंज होगी, 1 से माइनस वन के बीच में ऑसिलेट करेगा ये साइन थीटा की वैल्यू। तो मान लो ये जो है ये 15 है, इसका जो प्रोडक्ट है वो 15 है, तो ये ज्यादा से ज्यादा प्लस 15 हो सकता है क्योंकि ये ज्यादा से ज्यादा प्लस वन होगा, और ये दूसरे एंड पे माइनस पंद्रह हो सकता है क्योंकि वो ज्यादा से ज्यादा माइनस पंद्रह होगा। बाकी तो साइन थीटा की वैल्यू 1 से माइनस वन के बीच में ही रहनी है, तो ये 15 से कम ही रहेगा। So this is what, this is the maximum value of the EMF. E naught से अगर हम इसको डिनोट करें या ई मैक्स, कुछ भी आप इसको नाम देना चाहो, इसको मैं सपोज ई नॉट लिख रहा हूं। सो ई कितना होगा, ई होगा E naught sine omega T. अगर आप लोगों ने एसी चैप्टर पढ़ा है तो ये आप जानते होंगे कि ये होता है फॉर्मूला। सिमिलरली इस पूरे की जगह you can put I naught और मैक्सिमम वैल्यू ऑफ करंट, तो ये हो जाएगा आपका I equal to I naught sine sine omega T, right. तो न्यूमेरिकल्स में मैक्सिमम ईएमएफ पूछेगा तो एनबीए ओमेगा, लेकिन अगर ये पूर-, पूरा पूछेगा तो टाइम देगा कि इस पर्टिकुलर टाइम पे ईएमएफ क्या होगी, and that is called instantaneous EMF. EMF at a particular instant, that is called instantaneous EMF या फिर instantaneous current, right. For example, a circular coil of area 300 centimetre square, तो एक सर्कुलर कॉइल ही है क्वेश्चन में भी, हमने भी सर्कुलर ही लिया था, जिसका एरिया है 300 सेंटीमीटर स्क्वायर, जिसको हम पहले ही मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट कर लें। And 25 turns, number of turns भी दे रखी हैं, 25 हैं। रोटेट्स अबाउट इट्स वर्टिकल डायमीटर, बिल्कुल वही सिचुएशन आ गई, ये इसका वर्टिकल डायमीटर है ना, वर्टिकल डायमीटर के अबाउट रोटेट कर रहा है। Rotates about its vertical diameter with an angular speed of 40 per second. तो रेडियन पर सेकंड को ही पर सेकंड लिखा जाता है, तो this is 40 radian in a uniform horizontal angular speed of 40, नहीं ये क्या है पर सेकंड ना, this is frequency, this has to be frequency, 40 revolutions हैं ये इसकी।
nu 40, क्योंकि न्यू की, न्यू की जो एसआई यूनिट है वो हर्ट्स है, और 1 हर्ट्स कितना होता है, 1 हर्ट्स है, अ, 1 अपॉन टाइम होता है ना, तो 1 upon second, 1 hertz is 1 upon second, so second inverse, so this is frequency 40 hertz, right? In a uniform magnetic field of 0.05 tesla, obtain the maximum voltage induced. Magnetic field is 10 की पावर माइन 5 into 10 की पावर माइनस 2 टेस्ला। यहाँ इसको अभी हम 0.05 टेस्ला ही लिख लेते हैं। So maximum E naught, E naught is what? N, N B, जो अभी हमने पीछे फॉर्मूला निकाला, एन बी ए, ये ए कितना हो जाएगा 3 इंटू टेन की पावर माइनस टू। ओमेगा, ओमेगा होता है 2 pi nu volt, right. So this is, करें जरा इसको कुछ, 3 इंटू टू सिक्स, सिक्स इंटू फोर चौबीस, चौबीस इंटू पाँच वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी इंटू पच्चीस, पहले इसको इतना नहीं, ये हो जाएगा हमारा 120, लेकिन एक ज़ीरो एक्स्ट्रा लगा दी तो 1200 हो गया और दो कम कर दी तो 12 आएगा इन सब का प्रोडक्ट, ठीक है। चेक कर लेना, कैलकुलेशन है, देख लेना कुछ गलती ना करी मैंने। और फिर यहाँ पे बचा बचेगा कितना, एक तो 3.14 मल्टीप्लाई नहीं किया अभी हमने, इंटू 10 की पावर माइनस टू वोल्ट, ठीक है। सो 25 इंटू बारह कितना होता है, 25 इंटू बारह होता है 300, है ना, तो 25 इंटू बारह ये हो जाएगा 300, दो जीरो मैं यहाँ से काट दे तो 3 बचेगा लगभग, 3 इंटू तीन नौ होता है, तो अच्छा इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं ना, 3 बचा ना हमारे पास, तो 12 1, अ, 3 और 1 4 और 9, 9.42 इंटू टेन की पावर माइनस टू, अच्छा माइनस टू तो उड़ गया है ना, माइनस टू तो उड़ गया, so that is 9.42 volt, 9.42 volt, ठीक। इस तरह का क्वेश्चन, ठीक है बच्चों। तो ये motional emf का टॉपिक था, इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना, नोट्स मैं आपको दे रहा हूं डिस्क्रिप्शन में। मिलता हूं इसके अगले lecture में electromagnetic induction के, जिसमें हम लोग सेल्फ इंडक्शन और म्यूचुअल इंडक्शन पढ़ेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। तब तक के लिए बाय बाय।